नमस्कार जन सब्सक्राइब अपने सारी व्यचारिक प्रतिबत्ताओं के साथ अपने शोताओं के साथ जो समसाम एक सवाल उठते हैं देश में विदेश में उन पर चर्चा करता रहा है उसी सिल्स्रे में पिछली बार नमस्कार जन सरोकार मंच द्वारा प्रसारिच की जा रही शंखलाओं में एक शंकला है आज के सवाल कि यह सवाल इसलिए है क्योंकि जन सरोकार मंच का जो सरोकार है वो आम जन के साथ बुड़ा हुआ है और उन सरोकारों के बीच एक सवाल उठता है देश में विदेश में कि गांधी के देश में गांधी पर ही प्रसिचिन क्यों लग रहे हैं इस संबन में आधर निये प्रकाशन जी जैन जिनका एक विस्तृत अध्यान है गांधी दर्शन पर लेकर गांधी सहित्ती को लेकर पिछले एपिशोड में आपने कुछ अपने संबोधन में यह क्लियर किया था कि वहीं सवाल किन मुद्दों को लेकर उठ रहे हैं और उनकी वास्तिक्ता क्या है कि आज मैं पुने आगरे करता हूं जैन साथ से कि वह उस बात को पुने शुरू करते हुए पुरी तरह अपनी बात कहें कि गांधी के देश में गांधी पर प्रेश्ण क्यों अधरेशन साथ कि नमस्कार सभी प्रबुद्ध स्रोतागंड गांधी पर पिछली बार जब वारता हमने की थी तो सक्षेना साथ ने ये प्रस्ण उठाया था कि ऐसा क्यों है कि गांधी को मानने वाले भारत के बाहर ज़्यादा है और भारत में गांधी पर प्रस्ण उठाने वाले ज़्यादा हैं तो इस सम्मन में एक प्रसंग बताते हुए मैं अपनी बात रखूंगा खान अब्दुलगफार खान आजाग भारत में जब भारत आये थे तब उनसे प्रस्ण किसी ने पूछा था कि मात्मा बुद्ध भारत में पैदा हुए और बोध धरम का जो व्यापक फेला हुआ वो भारत के बाहर हुआ और करीब करीब बोध धरम भारत से विलुप्सा हो गया तो क्या यही बात गांधी पर लागू होती है गफार खान से यह पूछा गया क्या बोध धरम की तरह गांधी दर्सन या गांधी वाद को भारत में बुला दिया जाएगा और भारत के बाहर उसका प्रचार प्रशार ज़्यादा होगा तो गफार खान ने इस मात को नकारते विए कहा था कि मात्मा बुद्ध का समय अलग था आज का समय अलग है गांधी दर्सन भारत में जीवित है और रहेगा अगर कोई भी विक्ति इसको खत्म करने का प्रियास करेगा तो वो अपना और राष्ट्र का नुक्सान करेगा तो ये एक अब्दुल कपार खान का संस्मन जो है इस संदर में मैंने देना उचित समझा कि इस मारता का मुख्य जो आधार है वो ये है कि गांधी पर प्रस्न क्यों है पिछली बार मैंने बताया था कि कुछ लोग है जो गांधी की कई मातों का विरोध करते हैं और कई बातों के लिए गांधी को जिम्मेदार ठहराते हैं. आज जिस बात के लिए गांधी को जिम्मेदार ठहराते हैं, उसमें सबसे मुख्य मिल्दू जो मैं लूँगा वो यह है, कि गांधी पर यह बार बार इल्जाम लगाया जाता है कि गांधी ने भगत सिंग, राजगुरु और शुकदेव की फांशी रुखवाने का प्रियास नहीं किया. यदि वो फांशी रुखवाने का प्रियास करते तो यह फांशी रुख सकती थी. अब पहली बात तो मैं ये इल्जाम लगाने वालों से ये पूछना चाहूँगा कि गांदी किस हैसियत से वो ये प्रियास करते कि क्या हैसियत थी क्या ब्रिटिस सरकार गांदी की हर बात को मानने को लिए तयार थी या गांदी का प्रभाव क्या ऐसा था कि ब्रिटिस सरकार उनकी हर बात को सुकार करने के लिए तयार थी जबकि हम देखते हैं कि बिटिस सरकार के लिए सबसे बड़ी जो मुसीवत थी वो गांधी थी गांधी की विचारधारा और गांधी के तरीके नहीं अंग्रेजों को परिशान किया हुआ था तो मेरी ये बात समझ में नहीं आती है कि ये कैसे समझा सकता है कि गांधी अगर वाइसराय को कहते हैं और ये फ्माशी रुख जाती है पहली बात तो ये घ्यान रखें कि गांधी ऐसे वेक्ती थे जीदों ने अपने स्वियम के लिए बिटिस सासन से माफी ने मांगते हुए अपने विरुद कड़ी से कड़ी कारेवाई करने की मांग की है कई मरतबा जब भी वो गिरपतार हुए हैं और जब भी उन पर मुकदमा चला है तो गांधी ने कभी अपना बचाव नहीं किया बलकि जज को ये कहा यदि मैंने आपके कानून को तोड़ा है तो मुझे कानूनन सजा दी जाए एक बात दूसरी बात भगत सिंग की फांशी रुकवाने के प्रियासों के बारे में मैं बात करूं उससे पहले ही थोड़ा ये जान ले कि भगत सिंग को किल कालनों से फांशी की सजा दी गई थी और भगत सिंग का व्यक्तित्व है और उनका जीवन दर्शन क्या था संशेप में इस बात को समझ ले देखे भगत सिंग एक ऐसे करांतिकारी थे जो अपने समय के उन के जो साथ के जितने भी लोग थे उनमें बहुत पड़े लिखे विक्तियों में से एक थे बगत सिंग का सुभाव अगर हम कहें तो एक तरह से पढ़ाकू का सुभाव था बहुत पढ़ते थे थे बहुत अध्यन करते थे इसलिए वो नेवेट न केवल करांतिकारी थे बलकि बड़े विचारक थे और बड़े लेखक थे हिंदुई हिंदी अंग्रेजी उर्दू में समान अधिकार रखते थे और दुनिया भर के करांतिकारी विचारकों दार्शनिकों को उन्होंने खूब पढ़ा है और वो एक धर्म नेरपेक्स करांतिकारी भी थे भगत सिंग सामपरदाइक्ता को भी सामराज्यवाद से कम खतरनाक नहीं मानते थे हमेशा सामपरदाइक्ता का उन्होंने विरोध किया तो धर्म ने प्रेक्स भी थे, करांतिकारी भी थे, साहसी थे, देश के लिए जान देने वाले व्यक्ति थे और इसके अलावा उनका जो उनकी जो सोच थी, वो यह सोच थी कि भारत की राजनितिक आजादी ही प्रियाप्त नहीं है भारत की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आजादी भी उतनी ही महित्पूर्ण है यदि कोई भी सासक जाती वर्ग धर्म के आदार पर भेदवाव करता है तो हमें उसका विरोध करना होगा, चाहे वो बिटिसर्स हों, चाहे वो स्वदेशी सासक हों तो जात पात की विवस्ता, उच नीच की विवस्ता के भी वो घोर विरोधी थे एक उनके जीवन का विशेश कून था कि वो अपने जीवन के बाद के काल में बड़े नास्तिक हो गए थे इसलिए नहीं हो गए थे कि जैसे कि कहीं पढ़ लिया कि इस्वर है तो आस्तिक हो गए और किसी ने कह दिया कि इस्वर नहीं है तो नास्तिक हो गए उन्होंने अपने अध्यन, अपने मनन के अधार पर अपने आपको नास्तिक कहा, अंतिम समय में जब उनको फांशी की सजा दी गई तब भी उनके साथी ने कहा था कि अनतिम समय में आप अपने प्रभु का सुरण कर लीजिए, तो उन्होंने कहा कि मेरा कोई प्रभु नहीं है और मैं अपने जीवन की बचाने के लिए किसी इस्वर की सरण में नहीं जाना पसंद करूंगा तो इतना बड़ा साहस था उनुमें अब बात है कि किस बात के लिए फासी हुई तो देखिए साइमन कमिशन आया था 1928 में और लाहोर में उसकी साइमन कमिशन का विरोद करने का जो ने अब देखिए लाला लाजपत्राय मूल रूप से हिंदू माशबाई थे हाला कि धर्मने पेक्स थे और बगत सिंग वामपंथी विचारदारा के थे दोनों विपरीट विचारदाराओं के थे परन्तु बगत सिंग ने लाला जी की साहज़त को रास्त्रिये अपमान मानते हुए कि सांडर्स दुआरा मारा गया मारे गये लाला जी का बदला लिया जाना चाहिए तो 17 दिसंबर 1928 को अपने साथी जेगोपाज राजगुरू और भगत सिंग ने तीलों ने मिलकर सांडर्स की गोली मारकर हत्या कर दी और फरार हो गये और पर्चे चिपका दिये कि हमने लाला जी की मोत का बदला ले लिया अब इसके बाद क्या हुआ कि 8 अप्रेल 1929 को बटुकेश्वर्दत भगत सिंग और जेदेव कपूर यह तीनों असेंबली में चले जाते हैं वहां पर जेदे कपूर को तो वापस पास लेकर भिजवा दिया जाता है और भगत सिंग और बटुकेश्वर्दत असंबली में बम फेकते हैं और बम ऐसी जगर फेकते हैं जहां जिससे की कोई जन्हानी नहीं और बम फेंगने के बाद उन्होंने गिरिफतारी दी गिर्फ मुकदमा चला और 307 के तैर उन्हें विस्पोटक पदात रखने के जोरुम में आजीवन कारवाल की सजा दी गए तब तक लाहोर शड़ियंतर कांड की गुथी नहीं सुलजी थी परंतु इस्पेशल कोर्ट बिठाकर लाहोर का कोर्ट की भी सुनवाई की गई जिसमें जज को फासी देने का अधिकार दिया गया साथ एक्टूबर 1930 को जे गोपाल और हंच राज मोरा की गवाई से मुक्विरी से जे राजगूरु शुकदेव और भगत सीम को फासी की सजा का सुनाई जाती है अब फासी की सजा सुनाने के बाद इन तीनों ने कहा कि भाई ब्रटी सरकार हमें युद्ध बंद आनती है तो हमें गोली से उड़ा दिया जाए तो देखिए ये उनकी वीर्टा के पराकास था थी कि वो खुद जो है ये मांग कर रहे हमें युद्ध बंदी मानते में गोली से उड़ा दिया जाए फैर तेईस 23 मार्च 1931 को तीनों को फांशी से जाए दी गई फांशी पर लटका दिया गया हाना कि फांशी की तारिक जो है चोईश मार्च तै हुई थी परन्तु ब्रटी सरकार को ये अंदेशा था कि अगर पब्लिक में ये बात फेल गई चोईश मार्च को उतेजना होगी और से विरोध परदसन हो सकते हैं इसलिए आप देखी कि 23 मार्च को चुपचाप एक दिन पहले इस तीनों को फांशी पर लटका दिया अब प्रस्मी आता है कि क्या इस फांशी को रुखवाने के लिए गांधी ने कोई प्रियास किये या नहीं किये तो मित्रो बात यह है गा एक बार नहीं बार बार इन टीनों की फांशी रुखवाने के प्रियास किये अब किस तरह से किये यह देखने वाली बात है यह पुब्लिक डोमेन पर है सब चीजे लेकिए सभी ने अवेग्जिया आंदोलन के जुर्म में गांधी को ग्रिपतार कर लिया गया था और गांधी को इस गिरपतारी से जो मुक्ती मिली वो 26 जनवरी 1931 को मिली और वाइसराइ इर्विंद से उसे सांती वारता के लिए गांधी को 27 जनवरी से वारता के लिए अमंत्रित किया तो 27 से लेकर तीन दिन तक जो गांधी और इर्विंद के बीच वारता चली उसमें गांधी ने प्रते एक दिन सांती वारता के बिंदूओं पर बात करने से पहले वाइसराइ को बार बार ये काया कि इन तीनों की फांशी की सजा मुल्तवी की जानी चाहिए उससे सांती प्रक्रिया पर शकारात्मक प्रभाव पड़ेगा अब वाइसराइ ने क्या किया गांधी को आस्वासन देते रहे कि मैं सजा तो बिल्कुल रद नहीं कर सकता पर सजा कम करने का प्रियास कर सकता हूं गांधी को आसा बंदी कि ये सजा फांशी की सजा दो है बदल जाएगी और वो आजीवन कारावाश या कुछ वर्चों के कारावाश में बदल जाएगी तो पहला तो ये तत्के है कि 27 जनवरी से तीन दिन तक 47 वारता में गांधी ने तीनों की फांशी को रुपवाने का बार-बार आग्रह किया था अब यहाँ पर आप देखिए ब्रिटिस सास्कों की ये कुटिल चाल थी कि गांधी को एक तरफ तो ये बरोसा देते रहें कि हाँ फांशी की सजा करने को मुल्टवी या रद्द करने का प्रियास करूँगा और दूसरी तरफ आप देखिए कि 23 मार्च को ही उन्होंने तीनों को फांशी पर लटका दिया तो फांशी की पर जब लटकाया उससे पहले भी 23 जनवरी को भी गांधी ने वाइसराब को फिर पत्र लिखा था कि देखिए इन तीनों योगों की फांशी को रद्द करवाने में सांती प्रिक्रिया पर बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा ये उत्सा ही लोग हैं और इनकी देश बक्ती पर कोई प्रस उठाना ठीक नहीं है और इनकी सजा कम कर दी जाने चाहिए आप देखें इधर 23 मार्च को गांधी पत्र लिखते हैं और 23 मार्च को रात को अंधेरे में ही उनको चुप्चा फांशी पर लटका दिया जाता है तो ऐसा नहीं है कि गांधी ने प्रियास नहीं किया और उस गांधी ने जो गांधी अपने अपरादू के लिए बिटिस जजते कड़ी से कड़ी सजा की मांग करते से उन्होंने तीनों की सजा को रद करवाने के लिए बार बार निवेदन किया लिखा ऐसा नहीं है कि गांदी ने प्रियास नहीं किया। हाँ यह है कि गांदी को अंदेरे में रखता और फांसी दे दी गई। ताकि, आजिव एक ओर मेसेज देना चाहे थे, वह यह उवकों में यह मेसेज देना चाहे थे, कि गांदी के खिलाम जो है, युवाओं में रोस हो जाए कि गांदी ने कोई प्रयास निक किया, और कांग्रेस की, और गांदी की बद्नामी हो, संयोग से, 24 कराची में जन्वरी 27 से जो है कॉंग्रेस का अधिवेशन होने वाला था तो ब्रटी सांसकों को यह उम्बीट थी कि वो अधिवेशन फांसी की वज़े से उसमें बड़ा जंजट पेदा होगा और गांधी की छबी दुमी लोगी और कांग्रेस की छबी दुमी लोगी और य हाला कि रास्ते में जाते विए जब वो करांची जा रहे थे अधिवेशन में भाग लेने के लिए तो रास्ते में एक इस्टेशन पर युओ आने गांधी को काले जंडे भी दिखाया थे काली फूल भी बहट किये थे और फिर भी मुस्करा कर यह का था कि वही आपका गु उसकी लेर है मैं उससे अंजान नहीं हूँ पर मैंने अपने प्रियासों में कोई कमी नहीं रखी उस स्टेशन पर एक मौजूद एक प्रेस रिपोर्टर था उसने भी अपने प्रेस अख़वार में लिखा कि इन योगों को यह पता नहीं है कि गांधी ने बगत सिंग को कि फांशी को रुखवाने के कितने प्रियास की है अगर इनको पता होता तो साय उसके बाद देखी आप वहां पर कराती पूच पहुंचने पर प्रेस वाट कॉंफरेंस हुई उसमें भी गांधी ने कहा शोग जटाया और गांधी ने कहा कि मेरे प्रियास विफल रहे इसक अपनी जान दे दी इसका मुझे बड़ा कस्थ है हालां कि मैं उनकी वीर्टा की प्रसंचा करता हूं तो गांधी ने प्रेस वारता में भी यह कहा कि मेरे प्रियास जो है सरकारी सडियंतर की वज़े से विफल हो गए और मेरी बात नहीं माने गई इसी तरह से पंजाब का एक प्रमुक अकबार था उसने भी गांधी के प्रियासों को विस्त्रित रूप से लिखा यह सारी बातें जब पब्लिक में आई तम लोगों को पता चला कि गांधी ने इन तीनों की फांशी रुपवाने का बहुत ही प्रियास किये थे और कांग्रेस अधिवेशन के पारित किया गया उसके बाद करांची अधिवेशन के समाप्ति के बाद गांधी ने अपने पत्र हरीजन में एक बड़ा लेख संबन में भी लिखा कि मैं जो है चोर डाकू हत्यारे को भी फांशी देने के खिलाप हूं और यह लोग तो नोजवान तो आवेश में आकर जो हो ने ये काम किया था इनको सजा खासी की सजा ने दे कर कं सजा दी जा सकती थी पर ऐसा नहीं हुआ एक और बात ये उठाई जाती है कि किसी भी कांग्रेसी थी, कोई भी कांग्रेसी बंगज सिंग से जेलने में मिलने नहीं गए, ये भी बात गलत है, कौन-कौन मिलने गए देखिए, नेहरू गए, शुबास गए, केफ नरिमन गए, परी रफी एहमद गए, तेज बहादूर सपरू गए, मोतिलाल नहरू गए, ये सम लोग मिले, और बगत सिंग ने अपनी फासे से एक दिन पहले अपने जो अधिवक्ता थे, प्राण जीवन मेटा, उनको कहा था, कि मेरा धन्यवाद, शुबास और नहरू को कहना, कि उन्होंने मेरे मामले में पेरवी की और मेरे पक्ष में खड़े रहे, तो ऐसा नहीं है कि इन योगों के साथ गांधी की कोई सानुबुती नहीं थी, या फासी रुखवाने का प्रियास नहीं किया, या उनसे मिलने जेल में कोई नहीं गया, ये ब्रांतिया हैं, और ये सब पब्लिक डोमेन में हैं, मैं केवल ये कहना चाहता हूं, कि तथ्चों पर नजर रखें और महापूर्सों को एक दूसरे के खिलाब ख़गा करने की कोशिश न करें, अंतिम बात, अंतिम बात, अंतिम बात, भगत सिंग, ऐसे भावुक्त होकर या आवेश में आकर किसी की जान लेने वाले व्यक्तियों में नहीं थे, उन्होंने अपने लेक में लिखा, कि मुझे मानव जीवन से बड़ा प्रेम है, और मैं किसी की जान लेने के पक्ष में नहीं हूँ, मानव जीवन को मैं उतना ही प्रेम करता हूँ, जितना दूसरा प्रेम करते हैं, तो, पर क्या है, कि अगर बहुत जरूरी हो, बहुत आवश्यक हो, तो ही हिंसा का सारा लिया जा सकता है, वो यह कहते हैं, हर छोटी बात के लिए हिंसा का विरोधी में भी हूँ, तो कहने का मतलब यह है, आज वक्ट भगत सिंग को लेकर, यह बहुत करने का नहीं है, कि हिंसा यह अहिंसा, क्या जरूरी है क्या जरूरी नहीं है, देखिए बगत सिंग के कदम भी अहिंसा की तरफ भी मुड़ रहे थे उन्होंने अपने लेक से सिद्ध किया उनकी केत्वना का विकास भी उदर ही हो रहा था पर आज वक्त उस बैस का नहीं है वक्त इस बात का है किसी को मोका नहीं देता आज हमने हमें इतियास ने मोका दिया है कि हम इन भैसों में पढ़कर और महापुरुसों को एक दूसरे के विरुद्ध खड़ा करके और किसी को बढ़ा और किसी को नीचा करने की कोशिश ना करें अम्रत काल हम मना रहे हैं तो हमारा जीवन अम्रत में हो इसी सुबकामना के साथ आज की वारता को मैं विराम देता हूं अगली वारता में फिर गांधी पर जो प्रस्न उठाए जाते हैं उस पर मैं अपनी बात रखने का प्रयास करूंगा आपने सुना इसके लिए बात नमस्कार जै जै बारत जै बारत